Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग KFC Big Bash League T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Brisbane Heat versus Hobart Hurricanes के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन सा प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन सा प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे। साथ ही में आज से ई सी एस टी टेन भी रात को शुरू हो जाएगा, उसके मैच के भी वीडियो आपको यहीं पर मिलने वाले हैं। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है। साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलेगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पर the Gabba Brisbane Australia में खेला जाएगा, जहां पर बहुत ही अच्छे रन्स बनते हैं, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा पेसर्स को बाउंस भी मिलेगा, तो वहां पर विकेट्स वगैरह भी गिर सकती है। वैसे भी पेसर्स वहां पर अच्छे करते हैं, लेकिन यहाँ पर ना ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरती है। विकेट्स मायने यहाँ पर आठ से दस विकेट्स ही गिरती है। स्कोरिंग यहाँ पर 160 के प्लस आराम से स्कोर बन सकता है। और चेजिंग रिकॉर्ड में पहले बैटिंग करने वाली टीम को बहुत ज़्यादा एडवांटेज है। 18 मैचेस खेले गए, जिसमें से 11 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। और पिछली 5 मैच की बात करूँ ना, तो पांचों ही मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी वो यहाँ पर पहले बैटिंग करना पसंद करेगी। तो टॉस काफ़ी इंपॉर्टेंस रहेगा, ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। विकेट्स की बा-, बात करूँ तो यहाँ से 18 मैचेस खेले गए, जिसमें से 170 के करीबन विकेट्स यहाँ पर पेसर्स को मिली है, स्पिनर्स को मिले सिर्फ 82 विकेट्स। और लास्ट मैच की भी बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर यहाँ पर पेसर्स को मिली 7 विकेट, स्पिनर्स को मिली सिर्फ यहाँ पर 1 विकेट्स। तो, अ, स्पिनर्स के लिए ठीक ठाक पीछे यहाँ से पेसर्स थोड़ी बहुत विकेट्स निकाल के दे सकते हैं आपको। वेन्यू में अभी तक बावन मैचेस, 52 मैचेस के लिए ब्रिस्बेन हीट ने जहाँ पर 21 मैच वो जीत के आ रही है, 31 मैच उसने हारी हुई है। होबार्ट हरिकेन्स ने भी 5 मैच इस ग्राउंड के ऊपर खेली है, जहां पर सिर्फ 2 मैच जीती है, 3 मैच वो हारी है। हेड टू हेड की बात करें तो होबार्ट हरिकेन्स का पलड़ा थोड़ा सा भारी दिखेगा आपको। 20 मैच खेले जहां पर ब्रिस्बेन हीट ने जीते सिर्फ 8 मैच, होबार्ट हरिकेन्स ने जीते 12 मैच। तो यहाँ पर उन्होंने बाजी मारी हुई है। लेकिन ये जो मैच है, ये मैच इन दोनों ही टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होगी, क्योंकि क्वालिफायर के लिए टॉप 5 टीम यहाँ पर क्वालिफाई करती है, जिसमें से पहले नंबर वाली टीम सीधा फाइनल में जाती है, बाकी 4 यहाँ पर अगली फाइनलिस्ट के लिए, अ, मीन्स के, अ, लड़ाई करेगी या फिर खेलेगी। तो ये मैच इन दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रहने वाली है। ब्रिस्बेन हीट की बात करूँ तो 11 मैच खेलेगी, जिसमें से चार मैच वो जीती है, छः मैच वो हारी है। ओपनिंग के यहाँ से एक मैच की बात करूँ तो ये अबांडेड रही थी एक मैच। ओपनिंग में कौन है? तो ओपनिंग में है यहाँ पर जॉस ब्राउन और यहाँ पर उस्मान ख्वाजा, दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। जॉस ब्राउन की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर सिर्फ पाँच रन किए, लेकिन इसके पहले वो कंसिस्टेंट रहे पूरी टूर्नामेंट के अंदर, sixty two, thirty four, thirty four और ट्वेंटी सिक्स जैसे स्कोर किए हुए। तो वन टाइम पर आप लोग एक बार फिर से इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ से उस्मान ख्वाजा दिखेंगे आपको। भाई अभी तक इतना कोई खास इनकी तरफ से परफॉर्मेंस नहीं आया, तीन मैच खेल चुके हैं। इससे पहले बात करूँ ना तो टेस्ट खेल के आ रहा है वो, और टेस्ट में 195 है नॉट आउट थे। भाई टीम ने ना डिक्लेयर कर दिया था ऑस्ट्रेलिया ने, तो काफ़ी सारी यहाँ पर ट्रोल भी किया था ऑस्ट्रेलियन टीम को सबने कि भाई 195 पे आपका बंदा खेल रहा है और इनको मीन्स के पूरा जो इनिंग है वो डिक्लेयर कर दी थी, लेकिन मैच वो जीत गए थे। और उसके लिए यहाँ पर उस्मान ख्वाजा ने बोला भी था कि मैच यानी कि टीम मेरी डबल सेंचुरी से बढ़कर है। तो इसके लिए रिसेंटली फॉर्म तो उनका अच्छा था, लेकिन यहाँ पर इतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा। अट्ठाईस रन इनका हाईएस्ट रहा था पहली मैच के अंदर जो किए थे। फिर भी एज एज अ प्लेयर हम लोग इनको छोड़ के नहीं जा सकते, काफ़ी रिस्की रहेगा। लबुच्छा ने वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इन्होंने भी लास्ट मैच के अंदर कुछ ज़्यादा नहीं किए, छः रन बना के आउट हो गए, लेकिन भरोसा इन दोनों के ऊपर कर सकते हैं हम लोग। फिर आते हैं यहाँ पर मैट रेंजो, जो कि लास्ट मैच के अंदर भाई साहब ने कमाल कर दिया, जिस परफॉर्मेंस के लिए जाने जाते हैं इस लेवल का परफॉर्मेंस उन्होंने किया। नब्बे रन किए थे, एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट्स भी निकाल लिया था। इससे पहले इन्होंने दो बार ओवर्स करवाई हुए इस टूर्नामेंट के अंदर, जहां पर दोनों ही मैच के अंदर विकेटलेस रहे। और अभी तक इस टूर्नामेंट के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो पहली मैच के अंदर बंदे ने किए थे उनतीस रन, इसके बाद तीन मैच के अंदर लगातार फैल रहा, फिर वापस कमबैक करते हुए काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया। तो अभी के लिए एज अ प्लेयर ऐसे मैट रेंशो हमारे लिए इंपॉर्टेंस रहेंगे। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है, right arm off break bowling करवाता हुआ नजर आएगा। तो अभी के लिए हम लोग इनको जरूर लेके जाएंगे। सैम हैन इतने अच्छे फॉर्म में अभी तक है नहीं, हालांकि देखो इनको थोड़ा सा पंट प्लेयर के रूप में आप लोग थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इनकी तरफ से जब परफॉर्मेंस आएगा तब यहाँ से बड़ा वाला परफॉर्मेंस दे सकते हैं। ये यहाँ से चालीस पचास रन भी आराम से करते हुए नजर आ सकते हैं, तो इनको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा। बाकी स्मॉल लीग में लेके जाना अभी के लिए थोड़ा सा रिस्की है, तो मैं सजेस्ट नहीं करता। जिम्मी पियर्सन प्लेयर अच्छे, नो डाउट काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट के अंदर दिए, लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, तो इसके लिए इनको अभी के लिए लेके जाना थोड़ा सा रिस्की है। देख लेते हैं फिर भी अगर कोई चॉइस नहीं मिलती तो ट्राई कर सकते हैं। ऐसे बजली वेरी इंपॉर्टेंट, नसीर को लेके जा सकते हैं आप लोग, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। कुहनेमन की बात करूँ तो ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर स्पिन इतनी खास है नहीं, तो यहाँ से इनको लेके जाना I think थोड़ा सा रिस्की है। तो जो लोग रिस्की तौर पर लेके जाते हैं ना, जो लोग बहुत ज़्यादा रिस्क लेते हैं, ये यहाँ से कुहनेमन को ले सकते हैं। हालांकि इनको लेके जाना ज़्यादा रिस्की नहीं है, क्योंकि बंदा कंसिस्टेंट रहा है अभी तक टूर्नामेंट के अंदर, तीन मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, बाकी सारी मैच के अंदर विकेट निकालता आ रहा है। तो वन टाइम पर आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो।
जॉनसन पिछले दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, तो कोई चॉइस ना मिले तो यहाँ से इनको आप लोग ध्यान में रखते हुए चल सकते हो। बाकी स्विप्सन की बात करूँ तो इनका फॉर्म बहुत ही ख़राब चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तभी ट्राई करिएगा। स्टार्टिंग में यहाँ पर नसेर और जॉनसन, डेथ ओवर्स में भी ऐसे नसेर और जॉनसन डेथ में भी आएंगे। इनके अलावा बेंच से को, आ, कोई खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे। जल्दी से जाना है, telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। ये भाई साहब अगर है मार्क स्टेकेडी, ये बंदा अगर खेलता है तो इनको डेफिनेटली आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इनके सामने इनके आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। शायद यहाँ पर स्टेकेडी को आज खिलाया जा सकता है। इनके अलावा ऐसे होबार्ट हैरिकेन्स ने ग्यारह मैच खेले, जहाँ से पाँच मैच वो जीते हैं, छः मैच वो हारे हैं। ओपनिंग में कौन है तो कैलेब जेवेल और यहाँ पर बेन मैन मैकडॉर्मेट दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। जेवेल इस टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी अच्छा किया, लेकिन पिछली दोनों मैच के अंदर फेल रहे हैं, तो फिर भी यहाँ से एज अ प्लेयर हमें लेके जाना पड़ेगा। इनके अलावा यहाँ से बेन मैकडॉर्मेट की बात करूँ, मैकडॉर्मेट यहाँ पर पिछली तीनों मैच के अंदर फेल रहे हैं। हालांकि ये टूर्नामेंट इनके लिए कुछ खास नहीं रहा, दो मैच को अगर छोड़ दे तो बाकी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा। फिर भी यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर देखें तो आप लोग इनको लेके जा सकते हैं। मैथ्यू वेड, लास्ट टाइम पर मैंने इस टीम का वीडियो जब बनाया था तो एक भाई ने नीचे कमेंट किया था बाड़े बाड़े करता है, तो वही देखो इसका प्रोनाउंसिएशन अगर हिंदी में मैं आप बोलोगे, हिंदी में अगर बोलोगे तो उनका प्रोनाउंसिएशन वाड़े होता है और इंग्लिश में इसको वेड पढ़ते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है वाड़े या वेड। मैथ्यू वेड की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गए। इसके पहले इनका परफॉर्मेंस यहाँ से काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन आपको बता दूं कि इस टीम के सामने इनके आंकड़े इतने कुछ खास नहीं है, तो इस बंदे के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो। इस प्लेयर के ऊपर इस मैच के लिए रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो। बाकी जैक क्राउली को जरूर ट्राई करेगा, ये भी पिछले कुछ खास मैचेस के अंदर कुछ खास नहीं चला, लेकिन काफ़ी दमदार प्लेयर है, भरोसे लायक प्लेयर है, डेफिनेटली ट्राई करोगे। टिम डेविस इंपॉर्टेंस रहेंगे। अभी देखो यहाँ से कौन कौन प्लेयर को आप लोग छोड़ सकते हैं, तो यहाँ से वाडे और क्राउली इन दोनों को आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। यहाँ से डोरमेट को भी ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। तो इन तीनों में से किसी दो प्लेयर्स को ही आप लोग ट्राई करिएगा। यहाँ से Tim Davis very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली ट्राई करोगे। डार्सी शॉट काफ़ी नीचे खेले, कल लास्ट में जो वो खेले थे तो काफ़ी नीचे खेले थे, लेकिन इसके पहले भी वो थोड़े से ऊपर भी खेलते थे और ओवर्स वगैरह भी करवाई थी, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है, तो इनको भी लेके जाना अभी के लिए रिस्की है। और यहाँ से फ़हीम अशरफ की बात करो तो इस प्लेयर के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो, क्योंकि ओवर्स तो करवा रहा है, विकेट्स की बात करो तो सिर्फ दो मैच के अंदर विकेट मिली है, लेकिन ये बंदा ना यहाँ से मीन्स के बैटिंग भी तगड़ी करवा लेता है। तो जिस टीम यहाँ से ऊपर से टीम कॉलेप्स करवाएगी ना, तो यहाँ पर इनकी तरफ से एक बड़ा परफॉर्मेंस जरूर आएगा। काफ़ी अच्छी तरह से बैटिंग करवा लेता है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो। एंड्रयू को अभी के लिए सजेस्ट नहीं करता, स्मॉल लीग में लेके जाना रिस्की रहेगा। बाकी ऐसे मेरेडिथ इंपॉर्टेंट रहेंगे, नथन एलिस या तो फिर पैट्रिक डूली, इन दोनों में से किसी एक को आपको ट्राई करना है। बाकी मेरेडिथ को लेके जाना है। स्टार्टिंग में यहाँ पर मेरेडिट और यहाँ पर पैट्रिक डूली रहेंगे। डेथ ओवर्स में ऐसे नथन एलिस और मेरेडिट यहाँ से डेथ में आएंगे। इनके अलावा यहाँ पर बेंच से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टेट्स और उनके अपडेट वगैरह telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन कर लो। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो मैथ्यू वेड को मैं लेके जा रहा हूँ। यहाँ से आप लोग मैक डेड मैकडॉर्मेट को भी ट्राई कर सकते हो, पीएसएन थोड़े से नीचे खेलते हैं। हालांकि मेरा मन है यहाँ पर मैथ्यू वेड की जगह पर हम लोग यहाँ से मैकडॉर्मेट को ले ले। बाकी बैटिंग सेक्शन से ऐसे उस्मान ख्वाजा, टिम डेविड, इनके साथ यहाँ से सी जेवेल और जॉस ब्राउन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग किसी एक प्लेयर को छोड़ना चाहते हो तो ऐसे देखो उस्मान ख्वाजा को पब्लिक ले नहीं रही, लेकिन यहाँ पर आज कहीं ना कहीं मुझे इनसे उम्मीद है। ऑलराउंडर सेक्शन में नशेर लबुछाने को भी मैं ले रहा हूँ। इनके अलावा यहाँ से ब्रेजली को मैं लेके जा रहा हूँ। आप लोग यहाँ से रेंशो, अरे यार रेंशो को लेना पड़ेगा हमें, तो यहाँ पर मैं किसी एक प्लेयर को छोड़ूंगा तो यहाँ से हम लोग ब्राउन को छोड़ते हुए हम यहाँ से रेंशो को लेके जाएंगे। रेंशो ने लास्ट मैच के अंदर काफ़ी दमदार परफॉर्मेंस दिया था। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से मेरेडिट है, पैट्रिक डूली और नथन एलिस हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रह रही है, जो कि मैं बहुत बड़ा रिस्क ले रहा हूँ। कैप्टन ख्वाजा और वाइस कैप्टन सी जेवल है। अदरवाइज सेफ कैप्टन के चॉइस के लिए यहाँ पर दो ऑप्शंस है आपके पास, नेसेर और यहाँ पर रेंशो, इन दोनों को कर सकते हो। रिस्क यहाँ पर लबुसाने के ऊपर भी ले सकते हो। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम में। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।